हेलो दूस्तों आज की इस फीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप अपने मेसेंजर का जो आईडी होती है उसे डियक्टिविट कर सकते हैं तो यहाँ पर दूस्तों क्या होता है कि आपका जो मेसेंजर होता है वो ओन ही रेता है और यहाँ पर कुछ लोग को ऐसा प्रब्लम आता है तो वो अपनी मेसेंजर की आईडी होती है उसे डियक्टिविट करना चाते हैं तो उनको नहीं पता कि मेसेंजर की आईडी को डियक् स्क्राइब करें तो चले शुरू करते हैं आज का वीडियो तो यहां पर दूस्तों आपको अपना मेसेंजर का जो आइडिये उसे डियेक्टिव करने के लिए आपको जाना है अपना मोबाइल में जो फेस्बुक अकाउंट है जिससे भी आपकी फेस्बुक आइडि है और फेस्बुक का मेसेजर पा अकाउंट है उस पर आपको जाना है उसके बाद यहां पर आपको उपर त्री लाइन दिखेगी तो आपको उस पर क्लिक करना है और यहां पर आपको आना है नीचे और नीचे आपको एक गिंग मिलेगा मेरेवzess द॥ो आपको उस्पर क्लिक करना है और यहांपर दुस्तों आपको आना है यहां पर परस्था अगांट इंफोर्य में ऊपर आपको खुंक्शन मिलेगा फस्लीस पर classified आपको लनेत्स Panos के उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे सरे मिलेगा डिए अक्टिवेशन एंड डिलें तो आपको उस पर क्लिक करना है अगर आप अपना प्रेश्बूक अकाउंट पर्मेंड करना चाहते तो यहां पर आपको ऩngनीचे क्लिक करना है जिससे आपका मेसेंजर Luk Nhard घेलेट हो जाएगा फर्मेनेटलि अगर अगर टेमपर करना चाहते है तो यहां पर आपको डियक्टिव अकांट पर क्लिक करना और निचे यहां पर आपको कंटीन उब अकांट पर कंटीन्य अकांट डियक्टिवेशन पर क्लिक करना है उसके बाद दोस्तों आपका जो भी फेस्बूक का पास्वर्ड है उसे यहाँ पर आपको एंटर करना है जो भी आपका पास्वर्ड है तो पास्वर्ड डालने के बाद दूस्तों यहां पर आपको नीचे कंटिनु मपटन उसके बाद दूस्तों यहां पर आपको नीचे आना है नीचे आने के बाद दूस्तों अगर आप हमेशा के लिए यहां पर आपको डिलेट करना चाहते है तो यहां पर आपको एक उप्शन मिलेगा नीचे डॉंट रियक्टिव ओटमेटिक लिए तो यहां पर आपको उस पर कि डिएक्टिव में अकाउंट पर क्लिक करना है उसके बाद दूस्तों यहां पर आप जो अपने फेस्बुक के मेसेंजर से यहां पर आप लोग आउट हो जाएगे उसके बाद यहां पर आपको आना है बैक और यहां पर आपका जो मेसेंजर उसको आपको उपन करना है तो जैसे दोस्तोक अब अपने मेसंजर को अपन करेंगे तो यहां पर आपको अपना प्रोफाइल पर जाना है और यहां पर आपको आना है नीचे तो यहां पार आपको नीचे आना Unique option मिलेगा A लीगल एंड पॉलिसी तो आपको इसके बाद आपको नीचे और ऊप्षय मिलेगा डी एक्टिव सेशच्व मेसेंजर तो आपको उसपर क्लिक करना है उसके बाद दूस्तों यहाँ पर आपको दूबारा से आपका जो पासवर्ड है उसको एंटर करना है यहाँ पासवर्ड एंटर करने के बाद यहाँ पर आपको continue पर क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पर आपको एक उप्शन मिलेगा deactivate तो उस पर आपको क्लिक करना है तो आपका जो messenger यहाँ पर deactivate हो जाएगा तो इस तरह से आप अपने messenger account का जो ID होता है इससे deactivate कर सकते तो यहाँ पर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वडिको लाइक करें चैनल पर नदर चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद